Hello, what's your related discussion? The question says, Ingler and Penetral published the phylogenetic system in the monograph. So, सबसे पहले की concept की बात करिंगे सके Key concept Key concept हो जाएगा इसका phylogenetic system Phylogenetic system इसका key concept हो जाएगा अब phylogenetic system क्या होता है? So, phylogenetic system एक प्रकार का ऐसा system है जिसमें groupin of groupin of animals and plants into groups or categorized based on predetermined है क्राइटेरिया क्राइटेरियास क्राइटेरिया इस लॉन ज त्ट लासिफिकीशिन है कि लासिफिकीशन तो अब बास करते हैं पहले जो इंगलर और ऑडल फॉर फैंटल की बात करें है जो एडॉल्फ एंगलर और पेंटल है एडॉल्फ एंगलर एंगलर जो है एडॉल्फ एंगलर और पेंटल जो है वो क्या है जर्मन बोटनिस्ट है जर्मन बोटनिस्ट है बोटनिस्ट जन्होंने क्या किया था वर किया था प्लांट के उपर वर कौन दी प्लांट किसके उपर बंग किया था प्लांट के उपर बंग किया था प्लांट टेक्सोनोमी जिन्होंने प्लांट टेक्सोनोमी के उपर बंग किया था एंड फाइटो जियोग्राफी एंड फाइटो जियोग्राफी ग्राफी जो कि क्या थी, such as, such as, die, die, naturally chained, naturally, naturally chained, flagenfamilion, flagenfamilion, familion, familion, lian, जो कि क्या था, एक natural plant है, the natural plant, so, क्या दियावा है, option A, दियावा है, origin of species, इन्होंने नहीं किया था, publish, B, दियावा है, general plantum, यह भी नहीं किया था, इस्टोरिया, plantum, यह भी नहीं किया था, और D, किया था, die, natural linea, flagen, तो जो पैंटल थे, इन्होंने भी इनके साथ मिलकर, कावी सारे arbenium को produce किया, और यह जो die, natural flagenum है, इसको भी इन्होंने, जो है, publish किया था, इनके साथ work किया था, so, final answer क्या हो जाएगा, इसका, final answer, final answer, option D, I hope you understand this question very well, best of luck, thank you.